Hello everybody, how are you all? I hope each one of is fine and doing great in your studies. So आज Bank of India credit officer का जो एग्ज़ाम जिसको टाइम हो चुका है उसका स्कोर कार्ड आज रिलीज़ हुआ है, ठीक है। एंड एग्जैक्टली मुझे डेट नहीं याद है, आई थिंक सितंबर में एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है। तो जिन लोगों ने दिया होगा उन्हें पता होगा। तो उसमें क्या था, सिर्फ एक ही एग्ज़ाम था। जिन्होंने दिया होगा उन्हें सारी चीज़ें पता होंगी, जिन्होंने नहीं दिया तो मैं आपको एक छोटा ब्रीफ में बता देती हूँ। एक एग्ज़ाम था आपका जिसमें एक मेंस पैटर्न पे आप समझ सकते हैं, फाइव सेक्शंस थे, उसमें डिस्क्रिप्टिव भी इंक्लूडेड था, जिसमें आपको हर सेक्शन में सेक्शनल की तरह ही आपको फोर्टी परसेंट मार्क्स आपको हर सेक्शन में चाहिए थे। लाइक हम रीजनिंग सेक्शन की बात करें तो रीजनिंग में सिक्सटी में से आपको ट्वेंटी फोर मार्क्स चाहिए, यानी कि सिक्सटी का फोर्टी परसेंट आपको मार्क्स चाहिए। तो उसके अलावा अगर आप मतलब इससे मतलब मान लीजिए ट्वेंटी थ्री मार्क्स आप गेन करते हैं और ओवरऑल आपके मार्क्स कितने भी अच्छे हैं तो वो काउंट नहीं होंगे, मतलब आप फाइनल मेरिट में नहीं पहुँच सकते, लाइक इंटरव्यू जो भी कॉल रहता है, ठीक है। तो ये सारी सेक्शन की चीज़ें हैं। और इसमें एक सेक्शन था इंग्लिश सेक्शन और डिस्क्रिप्टिव दोनों मिला के, वो सिर्फ क्वालिफाइंग था, उसका आपके ओवरऑल मार्क्स या फाइनल मेरिट से कोई लेना देना नहीं था, ठीक है। ये चीज़ स्कोर कार्ड में मेंशन है। भले आप फोर्टी में से कितने भी अच्छे मार्क्स आप लेके आए हों या आपकी इंग्लिश कितनी भी अच्छी हो, वो बस हाँ पासिंग मार्क्स था जितना आपको चाहिए वो आपको लाना ही पड़ेगा, पर उसका कोई अब उसमें फाइनल में कोई यूज़ नहीं है, बस ये है कहने का मतलब मेरे। और इसके अलावा अगर आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपका इंटरव्यू और जीडी ग्रुप डिस्कशन होना था, ठीक है। तो ये एग्ज़ाम के बारे में था। एंड आज उसके स्कोर आए हैं, मैं अपने स्कोर्स आपको बता देती हूँ। सो, मेरे स्कोर्स टोटल जो बात करें वो आए हैं ninety six point thirty one something. And इसमें रीजनिंग सेक्शन, कौन सेक्शन ठीक है, अच्छा किया मैंने, बट जनरल अवेयरनेस आई मुझे इतना एग्जैक्ट नहीं याद क्या पैटर्न था, किस तरीके की आई थी, बट हाँ four point two five marks मेरे और होते तो शायद मैं इंटरव्यू दे पाती और कुछ अच्छा हो पाता, लेकिन ये जीए सेक्शन में मैं रह गई। एंड बहुत से लोगों का से मुझे लगता है जीए सेक्शन ही जितने भी लोग ग्रुप में हैं अभी तक सिर्फ नहीं देखने को मिला, क्योंकि क्वांट एंड रीजनिंग ना मतलब कर ही लेते हैं सब लोग, मुझे ऐसा लगता है। अगर आपका आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छे से हो रखी है तो उसमें सबके ठीक है मार्क्स, और लेवल बहुत ज़्यादा हाई नहीं था क्योंकि एक पेपर है तो ठीक है, ओके ओके था, मॉडरेट लेवल आप समझ सकते हैं उस तरीके का पेपर था। बट जीए सेक्शन जैसे कि हमें पता है कि थोड़ा सा टफर साइड में रहती है, बट सोलह मार्क्स चाहिए थे, जैसा कि मैंने आपको बताया फोर्टी परसेंट चाहिए, तो वही फोर्टी में से आपको सिक्सटीन मार्क्स चाहिए थे, तो वो नहीं आ पाए इस वजह से। बाकी ओवरऑल मार्क्स ठीक हैं। अब क्या चीज़ें रहीं गड़बड़ जो हुआ वो जीए सेक्शन में हुआ। ये एग्ज़ाम देने आने के बाद मुझे मतलब मैं बहुत खुश भी थी। अगर इसके पहले वाला वीडियो आपने मेरा देखा होगा या देखेंगे रिज़ल्ट वाला, तो उसमें मैंने बोला भी था, एग्ज़ाम एनालिसिस मैंने दिया था, उसमें मुझे बहुत श्योरिटी की थी कि हो जाएगा क्योंकि एग्ज़ाम अच्छा गया था। बट जीए सेक्शन में मतलब इतना मुझे मतलब उम्मीद नहीं थी कि सिर्फ ग्यारह नंबर ही मेरे आएंगे, eleven point seven five something, तो वो थोड़ा सा बहुत ज़्यादा फील होता है, बाकी तो ठीक है। और आप लोगों में से जिन लोगों ने ये एग्ज़ाम दिया था तो प्लीज़ बताइएगा ज़रूर कि आप लोगों का स्कोर क्या रहा है। एंड कुछ चीज़ें मुझे समझ नहीं आ रही हैं, एक दो चीज़ें लाइक एक दो स्कोर कार्ड ऐसे सर्कुलेट हो रहे हैं ग्रुप में जिसमें सेक्शनल मार्क्स जो है जीए का वो नहीं क्वालिफाई होकर भी उसमें जीडी के और इंटरव्यू के मार्क्स दिख रहे हैं। अब पता नहीं वो फेक है या एडिटेड है या क्या चीज़ें हैं, समझ नहीं आ रही। जहाँ तक मैंने नोटिफिकेशन को नोटिफिकेशन को रीड किया है, मुझे जो चीज़ें पता है वो यही पता थी कि आपको फोर्टी फोर्टी परसेंट चाहिए होते हैं मार्क्स, तभी आप क्वालिफाई माने जाओगे। बट उसमें जीए में ऐसा मार्क्स नहीं है, फिर भी उनके उसमें जीडी में और इंटरव्यू के मार्क्स दिख रहे हैं, टोटल भी सब कुछ दिख रहा है। अब पता नहीं क्या चीज़ें, तो ये सारी चीज़ें थोड़ा सा मुझे आ, पता नहीं क्यों लग रहा है कि क्या है, मुझे समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। या तो मैं गलत बता रही हूँ या फिर वो जिन लोगों के पास जो स्कोर है वो गलत है। तो प्लीज़ अगर किसी को डिटेल पता है, आपका अगर आपका फाइनल सिलेक्शन हुआ है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में इस चीज़ को क्लियर ज़रूर करिएगा। जिन लोगों को, जिन लोगों ने एग्ज़ाम दिया होगा उन्हें बहुत अच्छे से पता होगा, ठीक है। तो आप भी थोड़ा सा अपने उसके थॉट्स ज़रूर रखिएगा कमेंट सेक्शन में, मुझे जानना है, ठीक है, क्योंकि मुझे थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है। बाकी तो जो मैंने पढ़ा है, जो मुझे जितना पता है वो मुझे यही पता है जो मैं बता रही हूँ, और ये डेटा जो मैं बता रही हूँ सही ही है। बट वही है कि अब ग्रुप में चीज़ें ऐसा चल रही हैं बहुत सी जगह, तो वो मुझे थोड़ा सा डाउट हो रहा था, तो इसलिए मैंने सोचा आप लोगों से डिस्कस करती हूँ। बाकी आप लोग बताना। एंड हाँ, क्या बोलते हैं, हाँ, एस बी आई क्लर्क का ये मॉक नंबर सेवन ज़रूर आप दीजिएगा, ठीक है। मेरी परफॉर्मेंस इस इस वक्त ना मेरे माइंड का ऐसा, मैं क्या भी बताऊँ, ऐसा बिल्कुल भी फोकस नहीं कर पा रही हूँ मैं, पता नहीं क्या हो गया है मुझे, आ, शायद मैं ओवरकम नहीं कर पा रही हूँ ठीक से, या मुझे मुझे समझ नहीं आ रहा। मैं बहुत ज़्यादा ही, मैं दिखाती हूँ आपको मेरे मार्क्स, मेरी परफॉर्मेंस बिल्कुल भी ऐसा लगता है मैं ज़ीरो पे पहुँच गई हूँ फिर से, ऐसा लग रहा है मुझे, ठीक है। तो ये मेरे प्रीलिम्स के मार्क्स हैं एस बी आई क्लर्क, ठीक है। ये मॉक नंबर सेवन है, तो आप देना तो बताना। बाकी कुछ ख़ास नहीं है, मैं अपने मार्क्स से आपको बिल्कुल कंपेयर करने के लिए नहीं बोलूँगी, या मैं ये भी नहीं बताऊँगी कि आप इससे देखो। लेवल, हाँ लेवल की बात करें तो लेवल अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इस लेवल का मतलब इसमें से कौन की एक दो डी आई, मतलब एक या एक क्या बोलते हैं, हाँ केसलेट है और दो ऐसी टेबल पाई चार्ट वाली, पाई चार्ट तो नहीं था, टेबल वाली डी आई थी, तो वो थोड़ा सा है मतलब टाइम कंज्यूमिंग मुझे लगा। और रही बात रीजनिंग सेक्शन की, तो पज़ल भी लगी मुझे, ठीक है, लेवल की थी, अच्छे लेवल की, और तो ठीक है। इंग्लिश सेक्शन की बात करें तो वो भी ठीक है, तो मुझे थोड़ा सा लेवल अप लगा। बाकी आप दोगे तो आप ही बताओगे, क्योंकि जो पेपर दे रहा होता है या जो मॉक अटैम्प्ट कर रहा था वो अच्छे से बता पाता है, ये मेरा अपना मानना था। बट मेरी मॉक के हिसाब से चाहे वो जैसा भी था उस हिसाब से अगर मार्क्स देखें तो अच्छे नहीं हैं बिल्कुल भी, ठीक है। तो इससे आप कंपेयर मत करना, आप अपना बेस्ट ट्राई करना अपने मॉक में देने का, और शेयर ज़रूर करना। और लेवल इस मॉक का आप ज़रूर बताना कि आपको लेवल कैसा लगा इस मॉक का। एंड अगर आपके पास नहीं है टेक्स्ट बुक का मॉक तो आप ले सकते हो, ठीक है। लेवल भी है, बाकी इसमें जो टेस्ट हैं आपको प्रीवियस ईयर के पेपर भी पास प्रो में मिल जाएंगे। जिन्होंने इससे पहले एस बी आई का पेपर मान लीजिए अगर आपने नहीं दिया है तो प्रीवियस ईयर के पेपर आप देख के पता कर सकते हैं कि क्या लेवल रहता है एग्जैक्ट एग्ज़ाम का, ठीक है। उस तरीके से आप पेपर की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं प्रीवियस ईयर पेपर्स की, ठीक है। तो उस वक्त डिस्काउंट भी चल रहा है, ऑफर चल रहा है, सॉरी, तो आप कोड यूज़ कर लेना वी एस टेन, तो आपको जितना भी मैक्सिमम डिस्काउंट चल रहा होगा पास प्रो पे या इंडिया पास पे, तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो जिन्हें लेना हो तो आप ले सकते हो। बाकी दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आप ध्यान से ज़रूर बताना। एक तो बैंक ऑफ इंडिया जो Credit Officer के मार्क्स हैं और जो चीज़ें मैंने बताई वो चीज़ें मुझे ज़रूर क्लियर करिएगा कमेंट सेक्शन में। और दूसरा इस मॉक का लेवल आपको कैसा लगा है, ठीक है। और मैं वे मैं कमेंट रीड करती हूँ, तो प्लीज़ जिन्होंने अटैम्प्ट किया है तो प्लीज़ बताइएगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में। So thank you everyone and good night.